रज्जो की आगे आने वाली कहानी में पुलिस मधुमालती को गिरफ़्तार करने के लिए कहती है और रज्जो तेज़ी से सांस लेती है क्योंकि वह घोषणा करती है कि वह बार बार खुद को सही ठहरा रही है। मधुमालती मनोरमा के मगरमच्छ झील के पास जाने के बारे में जानती थी। जब महिला पुलिस अधिकारी उसे गिरफ़्तार करती है तो मधुमालती डर जाती है, जबकि रज्जो के दुस्साहस पर ठाकुर परिवार के सभी सदस्य चौंक जाते हैं। बाद में अर्जुन रज्जो को अकेले में बात करने के लिए उनके कमरे में ले जाता है, जबकि रज्जो उसे अपने से दूर धकेल देती है। अर्जुन उससे पूछता है कि वह मधुमालती के साथ ऐसा कैसे कर सकती है, जबकि रज्जो कहती है कि अर्जुन वही है जैसा बाकी सभी लोग करते हैं। उसकी आवाज़ उठी हुई है और आँखों से आँसू निकल रहे हैं, जो दर्द और पीड़ा चिल्लाते हैं। रज्जो अर्जुन से कहती है कि वह लापरवाह, स्वार्थी और भद्दा है, क्योंकि वह मनोरमा की चिंता है, उसकी माँ की नहीं। रज्जो अब इसे वापस रखने में असमर्थ है। अर्जुन को एक अल्टीमेटम देती है कि यदि वह नए सिरे से शुरुआत करना चाहता है तो उसे उसके साथ एक स्थिर नींव का निर्माण करना चाहिए, जो भरोसे पर आधारित हो। क्या अर्जुन रज्जो पर भरोसा करेगा? भले ही इसका मतलब मधुमालती को सलाखों के पीछे रहना पड़े। क्या नन्नू काका अपने होश में आने के बाद मनोरमा या पुष्कर के पक्ष में बोलेंगे? आने वाले एपिसोड बेहद लाजवाब होने वाले हैं। हर एक एपिसोड को जानने के लिए मेरे रिव्यू 2.0 चैनल को सब्सक्राइब, लाइक और शेयर ज़रूर करें।